Welcome to Abrar Electrical World channel. Today's question is uh, what is the percentage bias differential relay? तो इसका जवाब ये होगा कि ऑपरेटिंग करंट जो है that is a function of restraining current, और इसका जो कर्व होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होती है, स्लोप जिसका मेंशन होता है कि स्लोप कितना है वो हर रिले का अपना अपना होगा। यानी हर रिले से मुराद आ, कोई भी DIFFERENTIAL RELAY किसी मेक की तो उनका थोड़ा बहुत फ़र्क भी हो सकता है। तो ये जो आई ऑपरेटिंग है ये बराबर होता है M into I restraint. M क्या है? M slope of the line है, जो करेक्टरिस्टिक है, जो कि आप उसके मैनुअल से देखेंगे कि ए बी बी और सीमेंस और उनके। तो ये जो स्ट्रेट लाइन में, इसमें जो स्ट्रेट लाइन के ऊपर का तरफ जो है वो ब्लॉक ऑपरेटिंग जोन होता है, और जो स्ट्रेट लाइन से नीचे का जोन है वो ब्लॉकिंग या रिस्ट्रेनिंग जोन होता है। तो this is the difference between, this is the definition of the I bias DIFFERENTIAL RELAY कि जैसे जैसे भी फॉल्ट करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ता जाएगा वैसे वैसे इसका मतलब है आई रिस्ट्रेंट बढ़ता जाएगा और उसी हिसाब से वो आई ऑपरेशन भी बढ़ता जाएगा, क्योंकि फॉल्ट करंट जैसे जैसे बढ़ता जाता है तो ड्यू टू सेचुरेशन भी एक डिफरेंस आ जाता है करंट में। फिर जो लो करंट पे जो डिफरेंस होता है कम होता है तो वो भी उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू हाई करंट यानी फॉल्ट करंट पे ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि रिले की करेक्टरिस्टिक इस तरह हो कि जैसे जैसे कि रेशो आई रिस्ट्रेनिंग या करंट का जो है मैग्नीट्यूड बढ़ता चला जाए, यानी कि एरर बढ़ता चला जाए, उसी हिसाब से आई ऑपरेशन की वैल्यू भी बढ़ती चली जाए। तो ये करेक्टरिस्टिक होती है रिले की हर मैन्युफैक्चरर के लिए अलग अलग। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और इसको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।